नमस्ते, रित्तु की रेसिपी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मटर पनीर की सबजी मटर का सिजन चल रहा है तो एक बर मटर पनी बनाना तो बनता है ये सबजी सब भी को बहुत पसंद आती है तो आईए बनाना शुरू करते हैं हमने 4-5 हरी मिर्चे लिए है एक पुरा गिठान लैसून कर लिया है एक प्याच, चार टमाटर, एक इंच अद्रक का टुकड़ा और गार्णिश के लिए हरा देने है इनको हम काट कर त्यार करते हैं प्याच, टमाटर, मिर्ची और अद्रक को हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है मटर को हमने चिल लिया है हमने एक छोटी कटोरी के लगबग मटर लिये है दूद तो हमारे घर में रोग जाता है बस उसकी मलाई निकाल लिजी हम किसी क्रीम का यूज नहीं करेंगे हम सिंपल ही मलाई डालेंगे अब हम मसाला पीस लेते हैं मिक्सी के जार में लैसुन, हैरी मिर्च, प्याच, अध्रक और आर्दस काली मिर्च थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका महीन पेस्ट बना लेंगे मटर पनीर की ये सबसे आसान रेसिपी है और इसका टेस्ट ऐसा है कि हर कोई आपकी तारीफ करेगा हमारा पेस्ट बन कर तयार हो चुका है हमने 200 ग्राम के लगबग पनीर लिया है पनीर को हम अच्छी से धो लेते हैं पनीर हमने बाहर से मंगवाया है इसलिए इसे दोना बहुत जरूरी है इसे दोनों तरफ से अच्छी से साफ कर लेंगे अगर आप घर का बना हुआ पनीर काम में लेते हैं तो उसे दोने की जरूरत नहीं है आप पनीर को पानी से बाहर निकाल देते हैं अब थोड़ी दे के लिए पनीर को ऐसे ही रख देंगे ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए अगर आपके पनीर में पानी रहता है तो एक पॉर्टन के कपड़े में पनीर को लपेट कर पांस से दस मिट के लिए रख सकते हैं अब पनीर को काट लेते हैं पनीर को हमने आधा-दा इंच की डुकड में पर काट लिया है इस थरह पनीर को छोटे-ALLYचोटे सोकुड़ पीस में काट लेंगे यह देखिए पनीर को हमने काट कर तयार कर दिया है यायस ओन करेंगे गैस पर कड़ाई रखें गे पनीर को fry करने के लिए कड़ाई में तेल डालेंगे तेल अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें पनीर की टुड़े डाल देंगे सारा पनीर डालकर अच्छे से fry करेंगे पनीर को medium flame पर 5-10 मिट तक fry करेंगे आप चाहे तो पनीर को बिना fry करें भी सबजी बना सकते हैं fry किया हुआ पनीर सबजी में भी अच्छा दिखता है और खाने में भी टेस्टी लगता है दूसरी तरफ से पलट कर भी पनीर को fry करेंगे ये देखिए पनीर का color change होने लग गया है दोनों तरफ से सुनेरा होने तक पनीर को fry करेंगे अगर आपका पनीर hard है तो इसे कम fry कीजिए अगर soft है तो इसे dark brown होने तक fry कीजिए हमारे पनीर fry हो चुके हैं अब इसे बहार निकाल लेंगे अब बचे हुए तेल में एक चमश मिर्ची पाउडर अदा चमश हंदी पाउडर एक चमश धनिया पाउडर अदा चमश नमक सभी मसालों को डालकर अच्छे से पकाएंगे साथ ही जो हमने पेस्ट तिया किया था वो भी डाल देंगे मसालों को ज़ता देर तक तेल में नहीं रखेंगे जैसे ही तेल में मसाले डाले, साथ की साथ ये पेस्ट भी डाल दे, अब मसाले को अच्छे से भूनना है, मसाले को लगाता चलातो है भूनना है, मसाले को अच्छे से पकाने के लिए अब इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे, जिससे कि इसमें प्याज और रैसूं का जब तक हमारा मसाला पकता है, तब तक हम दूसरा पेश्ट तयार कर लेते हैं, मिक्सी के जार में कटे हुए टामाटर और हरा दनिया डाल कर एक महीन पेश्ट बना लेते हैं, इसमें हमें पानी डालने की जरुरत नहीं है, क्योंकि टामाटर में पानी होता है, जिससे ही हमार से 10 मीट तक अच्छे से भूनेंगे ये देखिए हमारे मसाले में से ओईल अलग हो चुका है काफी हद तक हमारा मसाला पक चुका है अब इसमें हम मटर डाल देंगे मटर को अच्छे से मिक्स करेंगे मटर डाल कर मसाले को 5 मिट तक और पकाएंगे मेरे इस तरीके से एक बार आप मठरपनी बनाओ तो बाहर का मठरपनी खाना चोड़ दोगे पांच मि हो צुके हैं हमारे मतर काफवी हड्ध तक सॉप्ट हो चुके हैं अब इसमें डालेंगे पनीर पनीर को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आपके मतर में मिठास कम है तो आप फोड़ी सी मातरा में इसमें शीले डाल सकते हैं सबजी की ग्रेवी को मलाई में डाल कर अच्छे से मिक्स करें गरम ग्रेवी डालने से हमारी मलाई अच्छे से सौफ्ट हो जाएगी, ये देखिए हमारी मलाई अच्छे से पिगल चुकी है, अब इसे हम सबजी में डाल देंगे, अगर आप चावल की साथ खाना चाते हैं तो इसकी ग्रेवी लिक्विड रखना, आपको अगर रोटी की स खाना पसंद है तो इसकी ग्रेवी गाड़ी ही रखना, एक उबल आने तक सबजी को अच्छी से पकाएंगे, देखिए हमारी सबजी में कितना अच्छा कलर आया है, हमारी सबजी में कितने कम मसाले लगे हैं, कम मसालों में ही हमारी शांदर मटर पनीर की सबजी बनकर तया कमेंट करके जरूर बताना और मेरे चैनल को लाइक करना, शेर करना, सब्सक्राइब करना